हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे से नई nasta recipe. जब आप इस तरीके से बनाएंगे तो नाश्ता बेहद ही अलग और बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होगा। तो एक बार इसे ट्राई अपने घरों पे कर सकते हैं, क्योंकि रोज़ रोज़ पराठे, रोटी, एक जैसा नाश्ता खा के लोग बोर हो जाते हैं। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं और इसे खा सकते हैं। बच्चों को, बड़ों को, सभी को ये बेहद ही पसंद आएगा और फिर बन जाने के बाद ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को हम बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें आपके घरों में जो भी सब्जियां हों उसे लें और बारीक बारीक काट लें। यहाँ पे मैंने एक शिमला मिर्च लिया है जिसे बारीक काट लिया है, एक गाजर जिसे कद्दूकस कर लिया है, दो आलू को कद्दूकस कर लिया है, दो प्याज को मैंने बारीक काटा है, हरी मिर्च टेस्ट के अनुसार और थोड़ा सा मैंने मकई लिया है। अब इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे और इसमें हम थोड़े बहुत मसाले ऐड करेंगे। अब हमें डालना है छोटा चम्मच चाट मसाला और फिर हमें डालना है छोटा चम्मच साबुत जीरा और इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर देना है। नमक हम बाद में डालेंगे, क्योंकि नमक डालेंगे तो वो पानी छोड़ देगा, तो इसीलिए इन दोनों को हमें अच्छे से इन सब्जियों में मिला देना है। अब हमें लेना है गुथा हुआ आटा। अगर रात का बचा हुआ आटा है तो भी वो चलेगा। अब इसके हम तीन से चार लोई काट लेंगे, जैसे हम रोटियां बनाते हैं, और रोटी से थोड़ी बड़ी हम बेल लेंगे। तो इस तरीके से हमें अच्छे से रोटियां पहले बेल के रख लेनी है। तो मैंने रोटी बेल लिया है, ऐसे ही हमें तीन रोटी बेल लेनी है। तो मैंने रोटी बेल लिया है। अब इसे हम चकले के ऊपर रखेंगे और फिर इस पे हम सॉस, चटनी या फिर कोई अचार का मसाला वो भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक चम्मच शेजवान चटनी डाल रही हूँ और उसे रोटी में सभी जगह फैला देंगे। अब इसके ऊपर हम कुछ सब्जियाँ डालेंगे जो हमने पहले से रेडी करके रखा हुआ है। अब हमें नमक डाल देना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो मैंने कर दिया है और इसे हमें रोटी में सभी जगह अच्छे से फैला देना है। तो दो चम्मच हम डालेंगे और फिर इसे सभी जगह अच्छे से फैला देंगे। तो सब्जियों को मैंने अच्छे से फैला दिया है। अब इसके ऊपर और एक रोटी इस तरीके से रखेंगे और इसके ऊपर भी हम शेजवान चटनी अच्छे से फैला देंगे और इसके ऊपर भी हम दो चम्मच सब्जियां डालेंगे और उसे भी हम अच्छे से फैला देंगे। दो लेयर मैंने लगा दिया है। अब इसके ऊपर हम तीसरी रोटी को रखेंगे और किनारे किनारे अच्छे से चिपका देंगे ताकि अंदर का जो हमने सब्जियां भरी हैं वो बाहर ना निकले। रोटी को मैंने अच्छे से सभी तरफ से चिपका दिया है। अब एक जालीदार प्लेट में हम इसे रखेंगे और फिर पाँच से सात मिनट के लिए भाप में इसे हम पका लेंगे।
तो पानी को मैंने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। अब इसे हम रख देंगे और पका लेंगे। पाँच से सात मिनट हो चुका है। देखिए ये अच्छे से पक चुका है। अब इसे हम बाहर निकाल लेंगे और थोड़ा हम ठंडा कर लेंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है, तब तक हम इसके लिए एक घोल तैयार करेंगे। एक कटोरी में हमें दो चम्मच आटा लेना है, स्वाद के अनुसार नमक और फिर एक चम्मच हमें तिल लेना है और इसे पानी डालकर अच्छा सा घोल बना लेना है। तो मैंने बना लिया है। अब इसे हम साइड में रखते हैं और फिर हम जो नाश्ता तैयार किए हैं उसे हम काट लेंगे। तो इसे मैं बीच में से पहले काट ले रही हूँ और इसे मैं आठ भागों में बांट दूँगी। तो इस तरीके से हमें काट लेना है। तो मैंने काट लिया है। अब एक एक भाग को हम निकालेंगे और घोल जो हमने तैयार किया है उस पर हम अच्छे से उसमें डुबो लेंगे और फिर इसे हम तल लेंगे। आप चाहे तो इसे डीप फ्राई कर सकते हैं या फिर आप इसे कम तेल में भी फ्राई कर सकते हैं। अब एक एक टुकड़ा को घोल में डालना है और उसके बाद तेल में हमें इसे डालकर छान लेना है। तो मैंने डाल दिया है और फिर गैस का फ्लेम हमें हाई रखना है क्योंकि सभी चीज़ें जो है पक चुकी हैं। सिर्फ इसे क्रिस्पी बनाने के लिए हम इसमें तल रहे हैं और इसका टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा आएगा। अब ये एक तरफ से फ्राई हो चुका है तो हम पलट देंगे दूसरी तरफ से पकने के लिए। तो इसे उलटते पलटते हुए हमें फ्राई कर लेना है। अब ये फ्राई हो चुका है, अब इसे हम बाहर निकाल लेंगे। तो एक एक करके हमें सभी को अच्छे से बाहर निकाल लेना है और आप इसे चटनी के साथ या फिर सॉस के साथ खा सकते हैं। बेहद ही टेस्टी बनके तैयार होता है। तो मैंने सर्व कर दिया है। तो आप भी इसे अपने घरों पे एक बार ट्राई ज़रूर करें। तो आप लोगों को ये रेसिपी कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं और एक नई वीडियो में और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।